Hello student, welcome back to CUET by Adda247। This is Anita Sharma और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं delhi university के टॉप 10 Arts Colleges की। ठीक है, तो बहुत सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ रहे थे कि मैम आर्ट्स स्टूडेंट के लिए delhi university के टॉप कॉलेजेस की आप एक वीडियो बना दीजिए, जिससे उनको ये पता चल जाए कि जब भी सीएसएस पोर्टल ओपन होगा उसमें वो अपने कॉलेज की प्रेफरेंस को फिल कर सके। तो बिना देरी किए हुए हम स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। ठीक है, तो top 10 colleges in Delhi University. तो सबसे पहले हम बात करते हैं why do student prefer Delhi University. बहुत सारे बच्चे, मैं सारे बच्चे नहीं कह रही हूँ, बहुत सारे बच्चे delhi university को तो क्यों टारगेट करते हैं, उनकी फर्स्ट प्रेफरेंस जो होती है वो delhi university ही क्यों होती है। तो काफी सारे फीचर्स, काफी सारे उन्होंने बातें कहीं ना कहीं से सुनी होगी, देखी होगी, पढ़ी होंगी, जिसकी वजह से उनको ये लग रहा है कि वो delhi university में ही जाना पसंद करते हैं। तो कुछ फीचर्स मैं आपको इनमें से बता देना चाहती हूँ। क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, जैसा कि हमें पता है कि delhi university के कॉलेज में बहुत अच्छी एजुकेशन दी जाती है, मतलब कि इंडिया की टॉप फैकल्टी से उनको पढ़ने का चांस मिलेगा। ठीक है, तो फर्स्ट हमारा क्या हो गया ऑप्शन यहाँ पर कि जिसकी वजह से हमने delhi university को टारगेट किया है, तो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की वजह से। सेकंड है हमारा कल्चरल सोसाइटी। तो एकेडमिक के अलावा काफी सारी इसमें कल्चरल एक्टिविटीज ऐसी होती हैं, बहुत बड़े बड़े फेस्ट होते हैं, प्रोग्राम्स होते हैं, बड़े बड़े सेलिब्रिटीज को बुलाया जाता है। तो हो सकता है कुछ बच्चे इसकी वजह से भी delhi university को टारगेट कर रहे हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि कैंपस लाइफ, कैंपस लाइफ इसकी बहुत अच्छी है। ठीक है, पढ़ाई के साथ साथ में खेलना कूदना, शाम को अपना टहलना वहलना, तो कैंपस लाइफ इसकी बहुत अच्छी है। हॉस्टल भी यहाँ पर बहुत सारे बच्चे हॉस्टल भी लेते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कैंपस प्लेसमेंट। तो जो भी यहाँ से बच्चा ग्रेजुएट होकर जाता है तो उसको बहुत अच्छी प्लेसमेंट मिलती है, बहुत अच्छी सैलरी वाली उनको जॉब मिल जाती है। तो इस तरीके से वो क्या करते हैं, delhi university को टारगेट करते हैं। और सबसे बड़ा जो बच्चे देखते हैं, स्टूडेंट देखते हैं, रीजनेबल फीस के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो यहाँ की फीस बहुत ही नॉर्मल है, अफोर्डेबल है, जो कि मतलब हर बच्चा जो है, स्टूडेंट जो है, इसकी फीस को अफोर्ड कर सकता है, इसलिए भी बच्चे जो है स्टूडेंट इस delhi university को टारगेट करते हैं। ठीक है, तो ये इसके अलावा कुछ फीचर्स और भी हैं। फॉर एग्जाम्पल की इसमें सीट्स बहुत ज़्यादा होती हैं delhi university में, कॉलेजेस बहुत ज़्यादा हैं, इनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत अच्छा होता है। तो बहुत सारे फीचर्स ऐसे हैं delhi university के जिसकी वजह से बच्चों ने इसको अपनी फर्स्ट प्रेफरेंस पे रखा होगा। क्लियर है? अब हम बात करते हैं किसकी, बात करते हैं हम कि टॉप Arts Colleges कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो नंबर 10 पर आता है, जो नंबर 10 पर आता है वो क्या है, जीसस मैरी कॉलेज। ठीक है, जीसस मैरी कॉलेज ये नंबर 10 पर रखा गया है। तो ये जो है इसमें कौन कौन से कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं। तो देखो कॉलेज के अलावा आपको मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि कौन कौन से कॉलेज जो है वो आपको किस किस तरह के कोर्सेज प्रोवाइड कर रहे हैं। तो जो भी बच्चा जो भी कोर्स कर रहा है तो वो अपने कॉलेज, अपने कोर्स के हिसाब से अपनी प्रेफरेंस को फिल कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर कौन कौन से कोर्सेज को दिया जा रहा है, प्रोवाइड किया जा रहा है, किसके, जीसस एंड मैरी कॉलेज के।
द्वारा? तो इकोनॉमिक्स, ठीक है, English, Hindi, history, political science, psychology और सोशियोलॉजी। तो ये ये कोर्सेज जो है यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं। अब अगर हम बात करते हैं कि इसके फेमस अलमनाई की जो यहाँ से पास आउट होकर निकले हैं, ठीक है, तो वो कौन है? ये है प्रियंका गांधी और ये कौन है? राकुल प्रीत सिंह, ठीक है, क्लियर है, ये फेमस एक्ट्रेस है, आपको पता ही होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं नंबर नाइन पर। तो नंबर नाइन पर यहाँ पर हमने रखा है किसको? वेंकटेश्वर कॉलेज को, ठीक है। तो वेंकटेश्वर कॉलेज में कौन कौन से कोर्सेज जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं। कोई बच्चा बीए प्रोग्राम करना चाहता है, ठीक है, तो बीए प्रोग्राम को यहाँ से इस कॉलेज को टारगेट कर सकता है, प्रेफरेंस इसमें फिल कर सकता है अपनी वेंकटेश्वर में। उसके अलावा बीकॉम है, ठीक है, बीकॉम। अब ऐसा नहीं है कि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो आ, मतलब सोच रहे होंगे कि ये आर्ट्स के कॉलेज है कि मैम तो Commerce के बता रही है। तो बच्चे कॉलेज जो होते हैं ना उसमें ऐसा नहीं है कि स्पेशली आर्ट्स स्टूडेंट के लिए, स्पेशली Commerce स्टूडेंट के लिए, उसमें अलग स्ट्रीम के लिए भी कुछ ना कुछ तो सीट्स, कुछ ना कुछ तो कोर्सेज रखे होंगे ना। तो जो भी बच्चा Commerce का है, आर्ट्स का है, तो वो इसको टारगेट कर सकता है किसको? वेंकटेश्वर कॉलेज को। तो बीकॉम वाले भी इसको कर सकते हैं। बीए ऑनर्स जो इंग्लिश में करना चाहते हैं, बीए ऑनर्स जो हिंदी में करना चाहते हैं, BA honours Sanskrit, BA honours economics, BA honours history, political science और सोशोलॉजी। तो इसमें ये ये कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं। अगर इनमें से कोई भी कोर्स है आपका तो आप अपनी प्रेफरेंस में इसको फिल कर सकते हैं वेंकटेश्वर कॉलेज को, ठीक है। और इसके फेमस अलमनाई कौन है? तो बच्चे बिल्कुल जान गए होंगे इनको, ठीक है, कौन है ये? ऋषभ पंत, ठीक है, कौन है? ऋषभ पंत, ठीक है, फेमस क्रिकेटर, क्लियर। चलिए अब हम बात करते हैं कि इसके नंबर एट पर, नंबर एट पर कौन सा कॉलेज दिया गया है? नंबर एट पर कमला नेहरू कॉलेज, ठीक है। तो कमला नेहरू कॉलेज में कौन कौन से कोर्सेज जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं? तो ये कोर्सेज हैं कमला नेहरू कॉलेज में जो कि आपको दिए जा रहे हैं। तो जो भी बच्चा इनमें से कोई भी कोर्स करने जा रहा है तो उन्होंने जो भी अपना कोर्स सोच रखा होगा कि मुझे इस कॉलेज में मुझे जो है वो अपना इकोनॉमिक्स ऑनर्स करना है या हिस्ट्री ऑनर्स करना है, तो अपने कोर्सेज के हिसाब से आप अपने कॉलेज की प्रेफरेंस को फिल कर सकते हैं। मैं बार बार इसी को कहूंगी। तो इस आ, कमला नेहरू कॉलेज में कौन कौन से कोर्सेज प्रोवाइड किए जा रहे हैं? तो जो भी बच्चा इकोनॉमिक्स में बीए ऑनर्स करना चाहता है, बीए ऑनर्स इंग्लिश करना चाहता है, BA honours geography, Hindi, history या फिर बीए ऑनर्स जर्नलिज्म, ठीक है। अब ये काफी सारे बच्चे ये थे कि मैम जर्नलिज्म के लिए कौन सा बेस्ट कॉलेज है, तो वो जर्नलिज्म में जो भी बच्चा कोर्स कर रहा है तो वो इसको टारगेट कर सकता है, तो उसमें फिल कर सकता है, यहाँ जा सकता है, ठीक है। BA honours in mathematics, philosophy और साइकोलॉजी। इसके अलावा पॉलिटिकल साइंस में भी बहुत अच्छा है ये, ठीक है। संस्कृत ऑनर्स करना चाहते हैं, साइकोलॉजी, उसके अलावा बीकॉम ऑनर्स है, बीए प्रोग्राम है, इसके अलावा बीकॉम प्रोग्राम है, ठीक है। तो Commerce और आर्ट्स के स्टूडेंट, ठीक है, इनको यहाँ फिल कर सकते हैं, तो इसमें देख लीजिएगा सारा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन स्टूडेंट के लिए भी यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज हैं, तो वो इसको टारगेट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसकी फेमस अलमनाई की। तो इसके फेमस अलमनाई कौन है, यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, शायद आपने बहुत सारे बच्चे इनको जानते होंगे, बहुत सारे बच्चे अगर नहीं जानते तो आज इनको जान जाएंगे। ये कौन है बच्चे, ये हैं कौन है, फटाफट से बताना जरा, ठीक है। कमेंट सेक्शन में लिखकर थोड़ा सा हिंट दे देती हूँ, फेमस जर्नलिस्ट हैं ये, ठीक है। इनका नाम क्या है, नताशा जॉग, ठीक है। क्या नाम है इनका, नताशा जॉग, ठीक है, नताशा जॉग। तो ये यहाँ की फेमस अलमनाई है जो यहाँ से पास आउट हुई है कमला नेहरू कॉलेज से, और ये एनडीटीवी में जर्नलिस्ट हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं जो नंबर सेवन पर हमने जो कॉलेज रखा है नंबर सेवन पर, वो है इंद्रप्रस्थ। बच्चे बहुत बहुत अच्छा कॉलेज है। ठीक है, इंद्रप्रस्थ कॉलेज का नाम तो आपने वैसे सुना होगा, बहुत अच्छा कॉलेज है। तो जो भी बच्चा इन कोर्सेज में से इन कोर्सेज में से कोई भी अगर उनके पास है तो वो इंद्रप्रस्थ कॉलेज को टारगेट कर सकते हैं। तो यहाँ अपनी प्रेफरेंस जो लिस्ट में आप इसको फिल कर दीजिएगा। तो अब मैं बता दूं आपको इसमें कौन कौन से कॉलेज, कौन कौन से कोर्सेज को प्रोवाइड किया जा रहा है। तो BA honours economics, BA honours English, BA honours Hindi, history, music, multimedia and the mass communication. बच्चों को बहुत प्रॉब्लम होती है जो बच्चे ये कोर्स कर रहे हैं मल्टीमीडिया और मास कम्युनिकेशन का, उनके लिए कॉलेज के बारे में बताता ही नहीं है। तो जो भी बच्चे इसको, इस कोर्स को करने जा रहे हैं तो वो इस कॉलेज को प्रेफर कर सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा honours, BA honours philosophy, political science, psychology, Sanskrit, BCom honours, ठीक है, बीएससी, तो साइंस वाले स्टूडेंट भी यहाँ पर जा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि साइंस वाले स्टूडेंट इसको फिल नहीं कर सकते हैं, आईपी तो अपने आप में बहुत ही एक बहुत ही माना हुआ कॉलेज है, तो साइंस के स्टूडेंट भी, कॉमर्स के स्टूडेंट की और आर्ट्स के स्टूडेंट भी इसको टारगेट कर सकते हैं, अपनी प्रेफरेंस लिस्ट में इसको रख सकते हैं। ठीक है, तो ये नंबर सेवन पर है। अब बात करते हैं इनकी फेमस अलमनाई की। तो ये देख रहे हैं ना, कौन है ये? सुचेता कृपलानी। सुचेता कृपलानी कौन थी बच्चे? ये इंडिया की फर्स्ट वुमेन सीएम थी, ये यहीं से पास आउट हुई थी। उत्तर प्रदेश की पहली, उत्तर प्रदेश की पहली महिला सीएम जो है ये बनी थी, जिनका नाम है सुचेता कृपलानी। तो यहीं से इन्होंने अपना ग्रेजुएशन किया था। नेक्स्ट हम बात करते हैं कॉलेज नंबर सिक्स के। अब हम नंबर सिक्स पर आ गए हैं। ठीक है, पहले हमने क्या किया, टेन नाइन एट सेवन सिक्स। अब हम बारी किस पर आती है हमारी बारी? अब आती है रामजस कॉलेज की। तो रामजस कॉलेज भी बहुत बहुत अच्छा कॉलेज है। तो जो भी बच्चे, जो भी बच्चे इन इन कोर्सेज को, आ, इन इन कॉलेज, इन इन कोर्सेज में जो है वो अपना करियर बनाना चाहते हैं, बीए प्रोग्राम करना चाहते हैं या बीए ऑनर्स इंग्लिश में करना चाहते हैं, बीए ऑनर्स हिंदी में, बीए ऑनर्स संस्कृत में, इकोनॉमिक्स में, हिस्ट्री में, पॉलिटिकल साइंस में, म्यूजिक में, तो वो बच्चे इसको टारगेट कर सकते हैं रामजस कॉलेज को नंबर सिक्स पे। ठीक है ना, ये आपका नॉर्थ कैंपस कॉलेज है और इसके फेमस अलुमनाई कौन है, कौन है ये? मनोज वाजपेयी जी। ठीक है, तो ये कौन है? मनोज वाजपेयी, ये यहीं के पास आउट हुए हैं। ठीक है, तो आप इस कॉलेज को टारगेट कर सकते हो जिनका भी ये कोर्स है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं कौन से, नंबर फाइव की। तो नंबर फाइव, तो इसको बहुत बहुत सारे बच्चे, मैं ये कहती हूँ कि 70 टू 80 परसेंट hindu college को टारगेट कर रहे हैं। क्यों? कहीं ना कहीं उन्होंने फीचर सुने होंगे इसके, इसके बहुत ही बढ़िया बढ़िया से बातें सुनी होंगी, अच्छी अच्छी बातें सुनी होंगी, जिसकी वजह से उन्होंने hindu college को प्रेफर किया, टारगेट कर रहे हैं कि काश हमारा hindu college में एडमिशन हो जाए। लेकिन क्यों, कौन कौन से कोर्सेज के बिहाफ पर कि जो भी बच्चा इन कोर्सेज में से ये कोर्स कर रहे हैं कि अगर कोई बच्चा अगर बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स करना चाहता है, बीए इंग्लिश ऑनर्स करना चाहता है, हिंदी ऑनर्स है, हिस्ट्री ऑनर्स है, फिलोसफी ऑनर्स है, या फिर बीए कॉमर्स एंड इकोनॉमिक्स है, बीए कॉमर्स एंड हिस्ट्री है, BA philosophy and physical education है और BA physical education and Hindi है। अब अभी तक फिजिकल एजुकेशन के स्टूडेंट के बारे में बात नहीं की थी कि बहुत सारे बच्चे परेशान थे कि हमें फिजिकल एजुकेशन में अपना करियर बनाना है, आगे बीपीएड करना है, ये करना है, वो करना है, लेकिन कौन से कॉलेज से करें तो उनको नहीं पता था। तो वो बच्चे इस कॉलेज को प्रेफर कर सकते हैं। कौन सा? hansraj college. और जो अब मैं आपको फेमस एलुमनाई दिखा रही हूँ तो उनको किसी की मतलब ना सिर्फ इंडिया में बल्कि पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। तो ये कौन है? शाहरुख खान, ठीक है, ये यहीं से पास आउट हुए हैं। कहाँ से? hansraj college से, ठीक है ना। अब देखो इन्होंने सर्टिफिकेट लिया है कि मैंने यहीं से जो है hansraj college से ही मैं पास आउट हूँ और आज इनको सब दुनिया, पूरी दुनिया जानती है। तो अगर आपका भी सपना है delhi university के इन टॉप कॉलेजेस में एडमिशन लेने का तो आप इसमें ले सकते हैं, ठीक है ना। अब बारी आती है किसकी? नंबर फोर की। नंबर फोर मिरांडा हाउस, जो कि गर्ल्स का एक सपना होता है कि काश हमारा मिरांडा हाउस में एडमिशन हो जाए तो एकदम बल्ले बल्ले हो जाए, बस एकदम लाइफ एकदम सेट सेट हो जाए। किस किस का ये ड्रीम है तो कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना मुझे, ठीक है ना। तो मिरांडा हाउस में कौन कौन से कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं? तो बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स, ठीक है, BA economics honours, clear, BA आपका English honours, BA Hindi honours, political science honours, sociology honours, geography honours, history honours, philosophy honours और संस्कृत ऑनर्स। तो वो बच्चे, वो गर्ल्स जो हैं, ये स्पेशली गर्ल्स के लिए है, ठीक है, वो मिरांडा हाउस को टारगेट कर सकते हैं जिनका भी इन कोर्सेज में। और इनकी फेमस जो एलुमनाई है वो कौन है? मिसेस शीला दीक्षित, ठीक है, मिसेस शीला दीक्षित, तो यहीं से पास आउट है। अब हम बात करते हैं नंबर थ्री hindu college की, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं किसकी? नंबर थ्री hindu college की। तो hindu college में क्या करेंगे हम? hindu college में यहां पर देखते हैं हम, हम्म तो hindu college, जैसे कि सबको पता है कि hindu college अपने आप में एक बहुत बहुत अच्छा कॉलेज है और इस कॉलेज में बच्चों का एक सपना होता है कि काश हमारा hindu college में, hansraj college में, ये कॉलेज में, वो कॉलेज में, एक कहते हैं ना कि सभी का अपना अपना एक सपना होता है, सबका सेम सपना नहीं होता है, लेकिन जिन बच्चों का सपना है hindu college में एडमिशन लेने का, ठीक है, और जिनका जिनका इनमें से कोई भी कोर्स है, अगर मान लो कोई बच्चा बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स करना चाहता है, इंग्लिश ऑनर्स, हिंदी ऑनर्स करना चाहता है, political science honours, sociology honours, geography honours, history honours और फिलोसफी ऑनर्स और संस्कृत ऑनर्स, तो वो बच्चा hindu college को टारगेट कर सकता है, मतलब hindu college में जा सकता है। और इसके फेमस एलुमनाई कौन है? सिद्धार्थ मल्होत्रा, ठीक है, तो इनके फेमस एलुमनाई हैं। अब आते हैं हम नंबर टू पर। तो नंबर टू पर यहाँ पर कौन सा कॉलेज रखा है हमने? नंबर टू पर ये आपका जो है वो लेडी श्री राम कॉलेज है। तो लेडी श्री राम कॉलेज जो है वो नंबर टू पर इसलिए रखा है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे बच्चों का, बहुत सारे बच्चों का क्या है, जिनका भी इसमें से ये जो जो भी कोर्स है तो वो कहते हैं कि हमें लेडी श्री राम कॉलेज में एडमिशन, इससे एडमिशन लेना है, क्योंकि यहाँ पर ना जो जो उनको एनवायरनमेंट मिला है या जो भी मतलब जो भी आपके सीनियर है वहां से सुना होगा, कहीं से भी सुना होगा, तो बच्चों का एक ये सपना होता है कि काश हमारा एडमिशन जो है इन टॉप कॉलेजेस में हो जाए, चाहे जिसका जो भी कॉलेज है, जो भी ड्रीम कॉलेज है, बस उनमें एक बार उनको एडमिशन मिल जाए तो एकदम लाइफ सेट हो जाए, एकदम बल्ले बल्ले हो जाए, ठीक है ना। तो जिन बच्चों का भी एक ड्रीम कॉलेज है लेडी श्रीराम कॉलेज में एडमिशन लेने का, तो जिनका भी ये कोर्स है, इकोनॉमिक्स है, इंग्लिश है, हिस्ट्री है, देखो यहाँ पर कुछ कुछ ना सेम सेम आपको लग रहे होंगे, ठीक है। इसके अलावा वो बच्चे क्या कर सकते हैं, जिनका भी ये कोर्स है तो वो लेडी श्रीराम कॉलेज को टारगेट कर सकते हैं। और इसके फेमस अलमनाई जो है वो कौन है, फेमस अलमनाई है कौन, मिसेस मेनका गांधी, ठीक है, मिसेस मेनका गांधी। क्लियर। तो अब हम बात करते हैं ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, अब क्या बच गया, वन। तो टॉप कॉलेज, टॉप कॉलेज कौन सा है? टॉप कॉलेज है हमारा नंबर वन पर सेंट स्टीफन कॉलेज, ठीक है। तो नंबर वन पर हमने कौन सा कॉलेज रखा है, सेंट स्टीफन कॉलेज। देखो अभी तक जितने भी कॉलेज बताएं एक से एक बढ़कर, एक से एक बढ़कर है, क्योंकि यहाँ पर सेंट स्टीफन कॉलेज जो है वो नंबर वन पर इसलिए रखा गया क्योंकि यहाँ के रैंकिंग के हिसाब से, ठीक है ना। तो सेंट स्टीफन कॉलेज मेरा भी बहुत ही फेवरेट रहा है, ठीक है ना। और आप लोगों का भी बहुत सारे बच्चों का सेंट स्टीफन कॉलेज में एक ड्रीम कॉलेज होगा जो यहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं। इनमें से जिन बच्चों का ये इनमें से कोई भी कोर्स है तो वो बच्चे सेंट स्टीफन कॉलेज में जाकर एडमिशन ले सकते हैं। बीए इकोनॉमिक्स है, इंग्लिश ऑनर्स है, ठीक है, B A economics honours, B A English honours, B A history honours, philosophy honours, Sanskrit honours, mathematics honours, chemistry honours, physics honours, programme physical science with the chemistry, ठीक है, BSc programme physical science with the computer science और बीए प्रोग्राम। तो इनका जिनका भी इनमें से कोई भी कोर्स है तो वो सेंट स्टीफन कॉलेज में एडमिशन ले सकता है, अपनी प्रेफरेंस लिस्ट में इसको नंबर वन पर रख सकता है। वो आपकी चॉइस है कि आप कौन से कॉलेज को पहले रख रहे हैं, कौन से को बाद में रख रहे हैं, it's totally up to your choice, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अब इनके फेमस पर्सनालिटी को देखते हैं, फेमस एलुमनाई को देखते हैं, तो वो कौन है, ये कौन है, शशि थरूर जी, ठीक है ना। इनको तो आप भी जानते होंगे। तो अब हमें क्या करना है, अब आपको गेस करना है, ये आपके लिए होमवर्क रहेगा। सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में मुझे लिखकर बताएंगे कि जहां से मिस्टर अमिताभ बच्चन ने ग्रेजुएशन की वो कौन सा कॉलेज है, डीयू का कौन सा कॉलेज है। हाँ जी, ये तो आप भी जानते हैं कि delhi university के जो है कॉलेज में से ही इन्होंने भी ग्रेजुएशन की थी। तो वो कौन सा कॉलेज है जहां से मिस्टर अमिताभ बच्चन जी ने ग्रेजुएशन की थी। तो आपको क्या थोड़ा सा मैं हिंट दे देती हूँ, it is located in the north campus of the university in Delhi, India, ठीक है। It's offer the under graduate and the post graduate programme in the science, humanities, social science and commerce. मैंने आपको बता दिया, और लो मैं आपको पिक्चर भी दिखा देती हूँ। तो इस कॉलेज से इन्होंने ग्रेजुएशन की थी। तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे जरूर जरूर से बताएंगे कि उस कॉलेज का नाम कौन सा है जिन्होंने, जिसमें मिस्टर अमिताभ बच्चन ने ग्रेजुएशन की थी, ठीक है ना। चलिए, और इसके अलावा अब बात करते हैं हमारे कोर्सेज की, जो कि 2024 के लिए अड्डा 24/7 की तरफ से कोर्स लॉन्च कर दिए गए हैं। जो भी बच्चे CUET 2024 को टारगेट कर रहे हैं, प्लस आपको क्या कराया जाएगा, बोर्ड क्लास को भी और साथ में आपके CUET एग्जाम को भी, दोनों की प्रिपरेशन करवाई जाएगी। हमारे 2023 का 2024 का बैच स्टार्ट हो गया है, तो फटाफट से जाकर रजिस्टर करेंगे, एनरोल करेंगे इससे पहले कि ऑफर खत्म हो जाए। तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ ये कौन सा बैच है, एम्बिशन बैच है बच्चा। आपको पता है ना कि एम्बिशन बैच क्या होता है। एम्बिशन का मतलब होता है इच्छा, कि हमारी इच्छा है, हमारा हमारा टारगेट है, हमारा सपना है कि हमारा एडमिशन जो है दिल्ली के इन टॉप कॉलेजेस में एडमिशन हो जाए। तो उन बच्चों के लिए जो 2024 में CUET का एग्जाम दे रहे हैं या बोर्ड एग्जाम दे रहे हैं और इनमें अच्छा स्कोर करके वो अपने ड्रीम कॉलेज को पा सकते हैं, तो इसके लिए ये एम्बिशन जो है वो बैच लॉन्च कर दिया 2024 के लिए। इसके फीचर्स आप देख रहे हैं, तो ये ये इसके फीचर्स है, आपको लाइव डाउट सेशंस मिलेंगे, ठीक है, टेस्ट स्कीम मिलेगी, डेली डीपीपी और पीडीएफ मिलेगी, मॉक टेस्ट होंगे, प्लस ई बुक होंगे, इंक्लूसिव और द फैकल्टी ऐप, फैकल्टीज जो है वो कम्युनिटी ग्रुप बनाया गया है। तो आप सारे फीचर्स इसमें देख सकते हैं। और ये इनके चाहे वो आर्ट्स के हैं, Commerce के हैं या साइंस के या जीटी इंग्लिश के हैं, तो सभी के लिए ये रखा गया है। इसके अलावा ये आपके जो है साइंस, आर्ट्स, Commerce और जीटी इंग्लिश के लिए ये पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन इसमें आपको सबसे ज़्यादा जो डिस्काउंट मिलेगा वो क्या मिलेगा, with the help of this coupon code that is Y489। तो जो भी बच्चा परचेज करेगा इस कूपन कोड को लगा करके आप जो है मैक्सिमम डिस्काउंट पा सकते हैं। लेकिन ये मैक्सिमम डिस्काउंट कब से कब तक होगा, इसकी क्लासेस जो है वो आपकी स्टार्ट हो जाएंगी फोर्टीन्थ फोर्टीन्थ जून से, ठीक है। तो जल्दी स्टार्ट कीजिए, क्योंकि जितना जल्दी हम स्टार्ट करेंगे हमें रिवीजन का उतना ही अच्छा मौका मिल जाएगा। और प्लस में हमारे दो बड़े एग्जाम की तैयारी हो रही है, बोर्ड एग्जाम प्लस आपके CUET के, जो तो जितना देरी करेंगे उतना आप पीछे होते चले जाएंगे। रिवीजन तगड़ी वाली होगी, अच्छी वाली होगी, लेकिन हमें पहले इसका सिलेबस कंप्लीट करना होगा, तभी जाकर तो रिवीजन होगी। तो जितने जल्दी इसमें एनरोल करोगे उतनी जल्दी सिलेबस कंप्लीट होगा और रिवीजन होगी, ठीक है ना। अब मैं आपको बता देती हूँ जाने से पहले लास्ट आपका एक मोटिवेशन कोड, ठीक है। If there is no struggle there is no progress. अगर आप स्ट्रगल कर रहे हो, अगर आप प्रोग्रेस पाना चाहते हो और उसके लिए आप स्ट्रगल नहीं कर रहे हो तो कोई फायदा नहीं है, सक्सेस नहीं मिलती, प्रोग्रेस नहीं होती है उसमें, ठीक है ना। तो जितना हार्ड स्ट्रगल होगा उतनी ही बड़ी सक्सेस होगी। ये तो आप सब जानते हैं कि अगर हम हमारा टारगेट, हमारा एम जो है वो बहुत बड़ा है तो उसके लिए हमें स्ट्रगल भी बहुत बड़ा करना होगा, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट सेक्शन में लिखकर जो आपको मैंने होमवर्क दिया है जरूर जरूर से बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और किस टाइप की आप वीडियो जो है वो पूछना चाहते हैं या किस टाइप की वीडियो आप देखना चाहते हैं, तो उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगी। लेकिन इसके लिए आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना होगा कि किस टाइप की आप वीडियो और ऐसी चाहते हैं जिससे कि आपको थोड़ी सी और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाए, ठीक है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Till then take care, bye bye.